नमस्कार, Hindi Sahitya warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। दोस्तों, सबसे पहले आप सब लोगों से एक अपील फिर से Hindi Sahitya warta परिवार की तरफ से करना चाहेंगे कि आप इस वक्त जब पूरा विश्व कोविड नाइन्टीन की चपेट में है तो ऐसे में आप अपना भी ख्याल रखें और अपने साथ-साथ अपनों का भी ख्याल रखें। दोस्तों, जेआरएफ हिंदी की तैयारियों के अंतर्गत हम इससे पहले इकाई पाँच कर रहे थे और जिसमें हमने अपने दो तीन लेक्चर्स कर लिए हैं, जिसमें हमने नागार्जुन जी की जो प्रमुख कविताएं हैं देखिए, जिसमें हमने बादल को घिरते देखा है और एक और इनकी हम कविता पहले कर चुके थे कालिदास। तो ये दो कविताएं इनकी व्याख्या हमने इससे पहले कर ली है और इकाई पाँच से किस तरीके के प्रश्न पूछे जाते हैं ये चीज़ें भी हमने discuss कर ली हैं। तो आपने अगर अभी तक वो वाले लेक्चर्स नहीं देखे हैं तो आप इकाई पाँच के नाम से जो हमारी प्लेलिस्ट बनी है उसको देख सकते हैं। और इसके साथ ही साथ दोस्तों एक महत्वपूर्ण चीज़ ये है कि अगर आप 2004 से लेकर के 2020 तक के थाउजेंड जो प्रश्न हैं व्याख्या सहित हमने रखे हैं उनको लेना चाहते हैं तो आप हमारे जो वीडियो है यहाँ पर हमने दिया हुआ है, इसके डिस्क्रिप्शन में हमने लिंक दिया है जहाँ पर आपको वो 1000 प्रश्नों की सीरीज़ मिल जाएगी जिसमें हमने व्याख्या सहित पूर्व में पूछे गए सभी प्रश्नों को रखा है। तो वो बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल आप सब लोगों के लिए हो सकते हैं, तो आप चाहें उनको भी वहाँ से बाय कर सकते हैं। तो आज हम देखिए इकाई पाँच हिंदी कविता, जो इनकी जो दो कविता हैं नागार्जुन जी की वो हमने रखी हैं, अकाल और उसके बाद, और दूसरी जो इनकी महत्वपूर्ण कविता है देखिए खुरदरे पैर। इन दो कविताओं को हमने आज इसमें रखा है। और इससे पहले आप देखते हैं कि जो दो कविताएं हमने पढ़ी थी कालिदास, तो कालिदास और जो दूसरी इनकी कविता है बादल को घिरते देखा है, तो प्रकृति परक और इनकी ये रचनाएं थी। हालांकि जो कालिदास कविता में हमने देखा कि जो एक मार्मिक जो पीड़ा की अभिव्यक्ति इन्होंने की है कि वो दुख जो शोक या विरह जो था वो कवि का स्वयं का था, या फिर वो ये कह रहे हैं कि कालिदास की पीड़ा में वो कहीं अपनी पीड़ा तो अभिव्यक्त नहीं कर रहे हैं, ये बात इन्होंने कही है। और बादल को घिरते देखा है कविता में हमने ये चीज़ पढ़ी थी कि जो मानसरोवर की यात्रा के दौरान उन्होंने हिमालय पर्वत की जो वहाँ का आसपास का जो वातावरण था उसका चित्रण उन्होंने इसमें किया है और दो तीन लोगों का या दो तीन स्थितियों का उन्होंने इसमें चित्रण किया है, जिसमें आपके चकवा और चकवई है ना, उनका वर्णन आता है उसमें, ठीक है, किन्नर प्रदेश का वर्णन आता है, मानसरोवर का वर्णन आता है। तो ये चीज़ें भी पूछी जा सकती हैं परीक्षा में, तो इनको भी आप याद कर लीजिएगा तो या आपके लिए ज़्यादा बेनिफिशियल होंगे, ठीक है। तो आज की जो दो कविताएं हमने रखी है देखिए अकाल और उसके बाद और दूसरा खुरदरे पैर। तो देखिए पहले लेक्चर में हमने ये चीज़ कही थी जब हम नागार्जुन के बारे में पढ़ रहे थे कि जो नागार्जुन हैं वो किसानों और विद्वानों के कवि हैं, ठीक है, उनमें रचना प्रक्रिया भी है और उनमें जो व्यवस्था के प्रति आक्रोश भी है। ये जो दोनों चीज़ें हैं, उनका जो शोषित वर्ग है उनके प्रति उनकी सहानुभूति है, किसानों, मजदूरों, दलितों के साथ साथ उनकी जो संवेदनाएं जुड़ी हुई हैं, ये जो कविताएं हैं, ये आज की जो दो कविताएं हैं, ये उस बात को चरितार्थ करती हैं। इससे पहले वाली कविताओं में हमने देखा कि वो प्रकृति परक भी हैं, प्रकृति प्रेमी भी हैं। यहाँ पर हम देखेंगे कि वो शोषितों से भी प्रेम करते हैं, उनसे भी उनको लगाव है, सहानुभूति है। ये दो कविताएं उनकी ठीक वैसी ही कविताएं हैं। तो चलिए दोस्तों, आप देख लेते हैं कि आज की इनकी जो पहली कविता है देखिए वो है अकाल और उसके बाद। तो इसमें कौन-कौन सी महत्वपूर्ण चीज़ें हैं वो हम जान लेते हैं। एक चीज़ तो आपको पहले ही इसमें समझ आ गई होगी कि इसके शीर्षक से ही पता चलता है कि इसमें अकाल और उसके बाद की जो स्थिति है उसका इसमें चित्रण किया गया है। अगर हम बात करें देखिए कि जो अकाल और उसके बाद है कविता जो इनकी है नागार्जुन जी की, इसका रचना वर्ष क्या है, ये 1952 है। ठीक है, तो इससे पहले मैंने आपको एक और बात बताई थी कि जो नागार्जुन हैं उनके संदर्भ में महत्वपूर्ण चीज़ें मैंने आपको बता दी थी कि उनका जन्म कब हुआ था, किस उपनाम से वो लिखते थे, है ना, उनके प्रमुख काव्य संग्रह कौन-कौन से हैं और उनकी जो प्रमुख लंबी कविताएं या छोटी कविताएं वो किस तरीके की हैं, इसके बारे में भी आपको थोड़ी बहुत जानकारी रखना बहुत ज़रूरी है। क्योंकि जब हम पहला लेक्चर कर रहे थे वहाँ पर हमने विस्तार से पढ़ा था कि आपको बेसिक जो नॉलेज है वो होनी चाहिए जो आपके पाठ्यक्रम में शामिल प्रमुख कवि हैं। क्लियर है। यहां पर देखिए रचना वर्ष इन्होंने बता दिया कि 1952 है, लेकिन 1959 में जाकर ये कविता संकलित हुई। इनकी जो सतरंगे पंखों वाली जो काव्य संग्रह है देखिए इसमें इसका प्रकाशन हुआ था, है ना। तो 1959 में ये संकलित हुई आपके क्या हाँ सतरंगे पंखों वाली जो इनका काव्य संग्रह है उसमें। ठीक है, नेक्स्ट देखिए कि अकाल की भयावह स्थिति के साथ साथ अकाल के बाद की सुखद स्थिति का चित्रण महज आठ पंक्तियों में किया गया है। तो देखिए इसमें इन्होंने क्या किया है, अकाल की जो भयावह स्थिति है उसका चित्रण इन्होंने किया है और इसके साथ ही साथ अकाल के बाद की जो सुखद स्थिति होती है, है ना, कि अकाल जब खत्म हो जाता है तो उसके बाद जो एक खुशी की लहर हमें देखने को मिलती है, इस चीज़ का जिक्र भी आपका जो अकाल और उसके बाद इनकी जो कविता है प्रमुख कविता उसमें देखने को मिलता है। तो ये चीज़ें हैं। नेक्स्ट देखिए बिंब और प्रतीकों का समन्वय। तो ये जो कविता है अकाल और उसके बाद, इसमें आप देखेंगे जब हम इसको पढ़ते हैं तो हमारे सामने बिंब यानी कि एक चित्र उभर के सामने आ जाता है कि पूरी की पूरा एक वो आपके सामने माइंड में इस तरीके से बिठा देते हैं कि जब हम कोई कहानी सुनते हैं बड़ी रोचकता के साथ सुनते हैं तो हमारे सामने उसके दृश्य बनना शुरू हो जाते हैं। तो बिंब और प्रतीकों से आपका मतलब यही है कि पूरा का पूरा चित्र ये आपके सामने उभार देते हैं। ये कवि कर्म इनमें देखने को मिलता है, इसलिए इनको क्या कहा जाता है कि ये किसानों और विद्वानों के कवि हैं। बिंब और प्रतीकों का इनमें समन्वय है। अगर हम बात करें, देखिए कई बार परीक्षा में ये पूछा जाता है कि इनकी कुछ एक पंक्तियां दी जाती हैं कि उसमें कौन सा अलंकार है, तो यहाँ पर मानवीकरण अलंकार का चित्रण इस कविता में इन्होंने किया हुआ है। तो ये जो महत्वपूर्ण चीजें थी अकाल और उसके बाद कविता में, ये आपको थोड़ी बहुत इनकी जानकारी होना बहुत ज़रूरी है, है ना। कई बार हो सकता है आपको इस तरीके से पूछा जाए कि अकाल की स्थिति का चित्रण किसमें किया गया है और उसके बाद की जो सुख स्थिति है उसका चित्रण किसमें है। यहाँ पर एक चीज़ और है कि अकाल और उसके बाद नागार्जुन की कविता है, लेकिन अगर आपको अकाल दर्शन कविता आए तो उसमें कंफ्यूज नहीं होना है, वो किसकी है, सुदामा पांडे धूमिल जी की है। ठीक है, तो हो सकता है इस तरीके से आपको कंफ्यूज किया जाए, तो यहाँ पर आपको इसको समझने की ज़्यादा ज़रूरत है। चलिए, ये तो वह बात होगी कि महत्वपूर्ण जो तथ्य थे अकाल और उसके बाद नामक कविता के बारे में। अब हम जान लेते हैं इसके पश्चात कि अकाल और उसके बाद जो कविता है देखिए, उसमें जो महत्वपूर्ण मैसेज या संदेश, उसका मूल जो प्रतिपाद्य ये क्या है, ये जान लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए, कविता का संदेश ये है कि अकाल के समय घर भर में मनुष्यत छा जाती है, परंतु आगे देखिए क्या कहते हैं, पक्के इरादे से अगर सामना किया जाए तो बुरा समय भी टल जाता है तथा पुनः समृद्धि लौट आती है। तो यहाँ पर इन्होंने ये चीज़ कही है, ये मैसेज देने की बात कही है कि अकाल के समय भले ही घर में क्या हो, मनुष्य छा जाए, है ना, खाने के लिए कुछ भी ना रहे, लेकिन अगर आपके पास इरादा पक्का हो तो आप जो है किसी भी बुरे से बुरे वक्त को टाल सकते हैं, निकाल सकते हैं और दोबारा जो है आपको आपके जीवन में सुख, समृद्धि और शांति का विस्तार हो सकता है। तो साथ ही साथ ये चीज़, हाँ, ये कविता हमें ये वाला मैसेज भी यहाँ से दे रही है कि जीवन में हमें कितनी भी कठिनाइयाँ या कष्ट क्यों ना आए, हमें अपने कर्म पथ पर चलते रहना है। एक दिन अवश्य ही हमें जो है सुख और समृद्धि का की प्राप्ति होगी। ठीक है, तो ये मैसेज यहाँ से हमें मिलता है इस कविता से। आगे देखिए कि यह पूरी जो कविता है देखिए, आशा और निराशा सुप्त द्वंद्व की अभिव्यंजना करती है। तो द्वंद्व तो इसमें रहेगा ही रहेगा, हमने देखा पहले कि पहले क्या है, अकाल की स्थिति है, उसके बाद जो है सुखद स्थिति का जो अनुभव इसमें देखा गया है उसका चित्रण है। तो दोनों में आशा और निराशा की जो सुप्त द्वंद्व की अभिव्यंजना करती हुई ये कविता है। और अकाल में मनुष्य के अलावा अन्य प्राणियों को भी उसी तरह दुर्गति होती है, ये चीज़ भी इसमें कही गई है कि अकाल का जो प्रभाव है वो न सिर्फ मनुष्यों पर पड़ता है, बल्कि जो दूसरे जीव जंतु हैं, जो दूसरे प्राणी हैं, उन पर भी इसका असर देखने को मिलता है। तो ये था इसका प्रमुख जो संदेश है, इसका प्रमुख जो उद्देश्य या प्रतिपाद्य हम कहें इसको, ये था अकाल और उसके बाद कविता में। यहाँ से हमें एक चीज़ देखने को मिलती है कि जो आपके नागार्जुन जी थे वो किस तरीके के कवि हैं, वो आपके प्रगतिवादी कवि हैं और उनके ऊपर मार्क्सवाद का जो प्रभाव देखने को मिलता है, क्योंकि मार्क्सवाद में ही हम ये चीज़ें देखते हैं कि जहां पर व्यवस्था की बात की गई हो और दूसरा जहां पर जो भूख, भूखमरी की बात हो या गरीबी या दलितों की बात कही गई हो, ये जो सारी चीज़ें हैं ये हम इन दोनों कविताओं में देखेंगे। हालांकि अकाल और उसके बाद में इन्होंने सिर्फ अकाल का चित्रण किया है और उसके बाद की स्थिति का चित्रण है। तो ये तो बातें होगी इनके संदर्भ में कि इनके महत्वपूर्ण तथ्य कौन थे इन कविताओं के, इस कविता में, और इस कविता का संदेश क्या था। अब हम जान लेते हैं इसकी व्याख्या के बारे में, थोड़ा सा पढ़ लेते हैं कि क्या जो चीज़ें अभी तक हमने पढ़ी या बताई मैंने आपको, क्या वो सही साबित होंगी? आइए हम ये देखते हैं आगे वाली इनकी जो प्रमुख कविता है अकाल और उसके बाद, है ना, 1952 में रची गई है, उसमें हम देख लेते हैं इसकी व्याख्या के साथ। ठीक है, तो यहां पर देखिए क्या लिखा है, कई दिनों तक चूल्हा रोया चक्की रही उदास, कई दिनों तक कानी कुतिया सोई उनके पास, कई दिनों तक लगी भीत पर छिपकलियों की गश्त, कई दिनों तक चूहों की भी हालत रही शिकस्त। तो यहां पर देखिए सिंपल सा आठ पंक्तियों की ये छोटी सी इनकी लघु कविता है, लेकिन जितना इसका आकार छोटा है उतना ही अधिक इसका जो भावार्थ है, है ना, वो बहुत ही ज्यादा विस्तृत है, भले ही ये कविता इनकी छोटी हो। ठीक है, तो यहां पर देखिए ये क्या कह रहे हैं कि कई दिनों तक चूल्हा रोया चक्की रही उदास। तो कहने का मतलब ये क्या है कि जो अकाल और उसके बाद की ये छोटी सी कविता है जिसमें इन्होंने क्या किया है, देखिए अकाल की इन्होंने मार्मिक स्थिति का चित्रण इसमें किया गया है। ठीक है, यहां पर ये क्या कह रहे हैं कि जो भूख की स्थिति है उसको इन्होंने दर्शाया हुआ है। ठीक है, और उसके मिटने की जो भावी खुशी है उसका अद्भुत इन्होंने चित्रण इसमें प्रस्तुत किया है। तो देखिए क्या कहा कह रहे हैं यहाँ पर कवि, वो कहते हैं कि अकाल की स्थिति में कई दिनों तक चूल्हा रोया। चूल्हा रोने से क्या मतलब है? तो यहां पर जैसे हमने पहले ही बात कही थी कि इनका इसका मानवीकरण अलंकार इसमें है। तो चूल्हे का यहां पर क्या किया है, मानवीकरण किया गया है। तो वास्तव में तो चूल्हा नहीं रोता है ना, लेकिन रोता कौन है, इंसान है। तो इसलिए उस इंसान को क्या कहते हैं, मानव कहते हैं। इसीलिए हम यहां पर देखेंगे कि इसमें मानवीकरण अलंकार है। तो ये चीज आपको थोड़ी सी इसके बारे में जानकारी रखना बहुत जरूरी है। ठीक है, कई दिनों तक चूल्हा रोया चक्की रही उदास, मतलब कहने का मतलब ये है कि जब अकाल था तो उस वक्त ना चूल्हा जला ना चक्की में कोई काम हुआ, ठीक है ना, उसने आटे को पीसा। मतलब जब अकाल पड़ा है तो हमारे पास कुछ भी चीजें नहीं होती हैं। ठीक है, अकाल की स्थिति में क्या होता है कि बहुत दिनों तक जो है चूल्हा क्या रहा, खामोश रहा, है ना, या कि वहां पर खाना ही नहीं बना, ये चीज इसमें कही गई है। आगे कहते हैं कि कई दिनों तक चक्की रही उदास। उदास का मतलब कि वहां पर कोई काम ही नहीं हुआ, चक्की को पीसने के लिए कुछ मिला ही नहीं और वो खाली रही एक तरीके से। कहने का मतलब है कि चूल्हे पर कई दिनों तक खाना नहीं बना और चक्की में अनाज बिल्कुल भी नहीं पीसा गया। कई दिनों तक कानी कुतिया सोई उनके पास। ठीक है, तो कहने का मतलब ये क्या है, देखिए कि जो पहले हमने बात कही कि अकाल का जो प्रभाव है वो न सिर्फ किस पर पड़ता है, मनुष्यों पर पड़ता है, लेकिन अन्य जो जीव जंतु हैं, जो जानवर हैं, उन पर भी उसका असर देखने को मिलता है। ठीक है, तो वो क्या कह रहे हैं कि जो कानी कुतिया है वो भूख के कारण कई दिनों तक जो है व्याकुल हुई, व्यथित हुई और व्यक्तियों के आसपास तक ही इसी आशा में सोई रही कि कुछ ना कुछ मुझे खाने को जरूर मिल जाएगा। ठीक है, तो ये चीज इसमें कही गई है। आगे है देखिए, कई दिनों तक लगी भीत पर छिपकलियों की गश्त, कई दिनों तक चूहों की भी रही हालत शिकस्त। ठीक है, तो कहने का मतलब क्या है देखिए कि भूख के कारण जो छिपकलियाँ हैं वो भी दीवारों पर लगातार गश्त करना मतलब घूम घूमती रहीं, ठीक है, है ना, घूमती रहीं और कई दिनों तक चूहों की भी रही हालत शिकस्त। तो जो चूहे हैं, ठीक है, वो भी भूखे पेट जो है इधर उधर ही घूमते रहे, उन्हें भी मिल खाने के लिए कुछ नहीं मिला। तो बात जो पहले हमने कही थी, है ना, मनुष्य के साथ साथ जानवरों की स्थिति भी दयनीय हो जाती है अकाल में, यही चीज़ इसमें कही गई है। ठीक है, तो यहाँ पर एक चीज़ और देखेंगे आप लोग कि इसके साथ ही साथ जो आपके नागार्जुन जी कहते हैं कि वो ये मानते हैं कि भुखमरी का जो चित्रण इन्होंने इसमें किया है कि जो अनाज है उसकी महत्ता को हमें समझना बहुत ही ज़्यादा जरूर ज़रूरी है। ठीक है, अनाज की महत्ता को वही लोग जान सकते हैं जिन्होंने क्या करता है, कहते हैं कि अकाल को साक्षात देखा हो, जिसने जिसको भुगता हो उसको ही उसका पता होता है। मतलब कहने का मतलब क्या है, देखिए यहाँ से इनका सिंपल सा इनका अर्थ यही है कि अकाल की स्थिति को कौन समझता है या भूख को कौन समझता है अच्छे से, जो एक मजदूर है, जो दलित है, या फिर जिसको जो शोषित होता रहा हो, है ना। मजदूरों का आप देखते हैं कि उनको उनका उचित वेतन नहीं मिलता, इस चीज़ को वो अच्छे से वही व्यक्ति समझ सकता है जिसने भूख को समझा हो, उसने अपनी ज़िंदगी में जिसको भूख भूख से तड़पना पड़ा हो, वो ज़्यादा इसको समझता है। ठीक है, यहाँ पर यह भी स्पष्ट स्पष्ट करता है कवि कि किसान की जो हमने बात कही थी, है ना, कि वह न केवल मनुष्य के लिए बल्कि पूरी की पूरी जो सृष्टि है उसके लिए ज़रूरी है, है ना। अन्नदाता जिसको हम कह कहते हैं। अभी आप देखते हैं कि हमारे भारतवर्ष में भी पूरे के पूरे किसान जो आंदोलनरत हैं, है ना, सरकारों से कुछ एक अपनी मांगे कर रहे, जो मनवाने की कोशिश कर रहे थे अभी। ठीक है, तो ये जो चीज़ है कि जो अन्नदाता हैं वो ही सब चीज़ों का क्या है, एक तरीके से उसी से सारी चीज़ें चलती हैं, है ना। अगर अनाज नहीं होगा तभी आपकी जो है अकाल की स्थिति बनती है। ठीक है, तो किसान न सिर्फ अपने लिए महत्वपूर्ण है बल्कि संपूर्ण सृष्टि के लिए अनाज महत्वपूर्ण है। और साथ ही साथ ये भी कहते हैं कि देखिए जो हम जो मेहनत करते हैं, जो श्रम करते हैं, वही ज़रूरी है, और उसके अभाव में न सिर्फ मनुष्य बल्कि जो जानवर हैं वो भी अपना पेट नहीं भर सकते। तो ये देखिए छोटी सी कविता है, लेकिन अगर हम इसमें इसके भावार्थ को समझें तो बहुत ही ज़्यादा और गहरा इसका भावार्थ है। क्लियर है। आगे है देखिए, दाने आए घर के अंदर कई दिनों के बाद। अब देखिए पहले की चार पंक्तियों में इन्होंने क्या कही है, अकाल की जो स्थिति है उसको इन्होंने चित्रित किया हुआ है। लेकिन अगली चार पंक्तियों में इन्होंने क्या कहा है, सीधे इन्होंने बात कह दी कि दाने आए घर के अंदर कई दिनों के बाद, धुआँ उठा आँगन से ऊपर कई दिनों के बाद।
चमक उठी घर भर की आंखें कई दिनों के बाद, कौए ने खुजलाई पांखें कई दिनों के बाद। तो देखिए बहुत ही सुंदर चीज इन्होंने यहाँ पर इसके बाद कही है कि दाने जब घर के अंदर आ गए, मतलब जब अन्न आया, ठीक है, तो कई दिनों के बाद धुआं उठा आंगन से ऊपर, ठीक है, कि धुआं उठा आंगन से ऊपर का मतलब है क्या है कि आपका जो चूल्हा है वो कई दिनों के बाद घर पर जब अनाज आया तो चूल्हे में रोटी पकाने के लिए जो आग जलाई गई, जिससे कि ऊपर धुआं उठता हुआ नजर आता है, ठीक है। और धुएं को ऊपर उठते हुए देखकर क्या होता है आपके कि जो घर में उपस्थित जो सभी लोग हैं देखिए उनकी आंखें जो चमक उठती हैं, खुशी से वो झूम उठते हैं। ये चीज यहाँ पर दर्शाई गई है, ठीक है। जो व्याकुल जो प्राणी थे देखिए उनकी आंखों में भी एक तरीके से चमक देखने को मिलती है। और जो कौवे हैं देखिए उन्होंने भी, है ना, भोजन की उम्मीद में जो है अपनी चोंच से जो अपने पंख थे उनको खुजलाना शुरू कर दिया। तो देखिए ये एक चीज़ और है कि हर एक व्यक्ति के लिए, हर एक पशु पक्षी हो चाहे कोई भी हो, उनके लिए अन्न का कितना महत्व है हमारे जीवन में। तो आपने देखा होगा कई बार हम क्या कर देते हैं कि जो अन्न है उसको हम यूं ही वेस्टेज कर देते हैं। और बहुत सारे लोग हमारे समाज में ऐसे भी हैं जिनको आपने जूठी पत्तल चाटते हुए देखा है। तो यहाँ पर जो नागार्जुन जी हैं देखिए उन्हीं जूठी पत्तल चाटने वाले व्यक्तियों से संवेदना प्रकट करते हैं और कहते हैं कि अन्न के महत्ता को वही व्यक्ति समझ सकता है जिसने भूख को सहा हो और उसको करीब से देखा हो। तो बहुत ही छोटी सी ये मार्मिक अभिव्यक्ति थी नागार्जुन जी की अकाल और उसके बाद। I hope आप सब लोगों को इन आठ पंक्तियों का मतलब अच्छे से समझ आ गया होगा कि इनमें, इन आठ पंक्तियों में कौन-कौन सी महत्वपूर्ण चीज़ें हैं, वो मैंने आपको इससे पहले विस्तार से बता दी हैं। तो ये इसका छोटा सा यहाँ पर व्याख्या करने की हमने कोशिश की है। तो आप लोगों को ये प्रयास पसंद आया होगा। तो ये थी इनकी अकाल और उसके बाद कविता। अब हम इनकी जो दूसरी कविता है वो देख लेते हैं कि दूसरी इनकी कौन सी कविता है, तो वो है खुरदरे पैर। इसका जो रचना काल है देखिए ये 1961 है, 1961 में इसकी रचना की गई थी। और इसमें इन्होंने देखिए क्या किया है, रिक्शे वाले मजदूर के पैरों की जो फटी बिवाइयां हैं उनका वर्णन इसमें किया है। लेकिन जो रिक्शे वाला यहाँ पर हम देखते हैं कि उसमें इन्होंने न सिर्फ रिक्शे वाले से बल्कि इसके अलावा अन्य जो मजदूर हैं, जो किसान हैं, उनको इन्होंने एक रिक्शे वाले के माध्यम से अभिव्यक्त करने की कोशिश की है। लेकिन सहारा इन्होंने क्या लिया है, रिक्शे वाले का लिया है, है ना। आगे है देखिए कि निम्न वर्ग के प्रति सहानुभूति, जो खुरदरे पैर है देखिए इसमें इन्होंने जो निचला तबका है, जो निम्न वर्ग है, उसके प्रति अपनी सहानुभूति अभिव्यक्त की है और मार्क्सवादी चिंतन का प्रभाव इस कविता में हमने स्पष्ट रूप से देखने को इस कविता में मिलता है। तो देखिए खुरदरे पैर सिंपल सी बात है कि जो एक मजदूर होता है है ना, उसके पैर क्या है, खुरदरे होते हैं, उसमें ना किसी तरह की चिकनाई होती है, ना किसी तरह की मुलायम, जो मुलायमीपन होता है, मुलायम नहीं होते उसके पाँव, है ना, ये चीज़ भी है। तो आ, सिंपल सा अर्थ है कि जो मजदूर है उनका इन्होंने इसमें वर्णन किया हुआ है खुरदरे पैर कविता में। तो दोनों जो कविताएं इनकी देखिए, इससे पहले हमने पढ़ी इनकी जो अकाल और उसके बाद, और दूसरी है खुरदरे पैर। एक तरीके की ही कविताएं हैं, है ना, जो निम्न वर्ग हैं उनके प्रति सहानुभूति अभिव्यक्त करती हुई ये कविताएं हैं। तो चलिए खुरदरे पैर नामक कविता की व्याख्या करने की कोशिश करते हैं कि क्या-क्या चीज़ें हैं इस कविता में। तो यहाँ पर देखिए 1961 इसका जो रचना काल मैंने आपको पहले भी बता दिया। तो कहते हैं देखिए, खुब गए दुधिया निगाहों में फटी बिवाइयों वाले खुरदरे पैर। खुब गए दुधिया निगाहों में फटी बिवाइयों वाले खुरदरे पैर। तो जैसे कि मैंने आपको पहले ही कहा कि इनके जो खुरदरे पैर जो कविता है नागार्जुन जी के, देखिए उसमें इन्होंने अपनी जो गहन सामाजिक चेतना और शोषित व उत्पीड़ित जनता के प्रति गहरी सहानुभूति अभिव्यक्त की है और यहाँ से ही इनकी जो मार्क्सवादी चेतना है उसका पता चलता है। ठीक है, और अपनी जो कलम है देखिए उससे उन्होंने क्या है, समाज की जो विषमताएं हैं उस पर इन्होंने प्रहार करने की कोशिश की है। और इस कविता में भी इन्होंने देखिए किसान जो मजदूर है उनके पैरों की जो बिवाइयाँ हैं उनको उन्होंने चित्रित करने की कोशिश की है, है ना, कि जो उनकी अपनी संवेदनशीलता है उसको इन्होंने एक तरीके से अभिव्यक्त करने की कोशिश इस कविता के माध्यम से की है। और आगे देखिए ये क्या कहते हैं कि जो नागार्जुन जी हैं वो एक बिंब, जैसे हमने पहले भी कहा कि इसमें बिंबात्मकता और चित्रात्मकता जो है आप देखते हैं कि इनकी कविता में रहेगा, जो इस तरीके की इनकी कविताएं हैं। खुब गई दूधिया निगाहों में फटी बिवाइयों वाले खुरदरे पैर, कि खुब गए दूधिया निगाहों में, है ना, दूधिया निगाहों मतलब दूध सी जो सफ़ेद आंखों में क्या हो गए, खुब गए मतलब एक तरीके से चित्रित हो गए, फटी बिवाइयों वाले खुरदरे पैर, कि जो मजदूर के पैर हैं, ठीक है, उनके प्रति जो संवेदनशीलता है देखिए वो अपने एक तरीके से उच्च शिखर पर है नागार्जुन जी की। जब उन्होंने देखा अपने जो निम्न वर्ग या मजदूर वर्ग या जहाँ पर रिक्शा चालक हम इसको कहेंगे कि उसके जो पैर हैं वो एक तरीके से बिल्कुल खुरदरे हो गए हैं, रिक्शे को चलाते चलाते उसमें बिवाइयाँ फट गई हैं। बिवाइयाँ फटना आपने देखा होगा, जो मजदूर होगा, किसान होगा, है ना, उनके हाथों में आप देखते हैं कि एक लकीरें बहुत ज़्यादा होती हैं और कई तरीके से आप देखते हैं कि उनका मांस जो वो फट जाता है, ठीक है, पूरा का पूरा पाँव जो है वो हम देखते हैं कि उसमें दरारें पड़ जाती हैं। तो उन दरारों को पड़ने वाली जो स्थिति है उसको क्या कहा जाता है, बिवाइयाँ पड़ना कहते हैं उनको, बिवाइयाँ फटना जिसको कहा जाता है। तो नागार्जुन जी कहते हैं कि उनकी निगाहों में वो दृश्य एक तरीके से छप सा गया था जहां पर उन्होंने देखा कि फटी बिवाइयों वाले वो खुरदरे पैर उन्होंने देखे थे। तो मतलब यहाँ पर इन्होंने सिंपल सा जो निम्न वर्ग है देखिए उनसे इनको क्या है एक तरीके से बेहद लगाव था नागार्जुन जी को, है ना। और आगे ये कहते हैं कि धंस गए कुसुम कोमल मन में, गुट्ठल गट्ठों वाले कुलिश कठोर। तो देखिए, ये कहते हैं कि धंस गए कुसुम कोमल मन में, कि जो कवि का कोमल मन था देखिए उसमें एक तरीके से वो धंस गए थे गुट्ठल गट्ठों वाले कुलिश कठोर। कुलिश कठोर मतलब इंद्र के जो वज्र हैं देखिए उसके समान वो पैर पाँव एक तरीके से उसके पहिए को चलाते हुए या यूँ कहें रिक्शे को चलाते चलाते उनके पाँव जो है वो एक तरीके से बहुत ही कठोर हो गए थे। वो कवि के मन में या मस्तिष्क में या हृदय में धंस गए थे और उनको देखकर उनकी जो पीड़ा थी उसको यहाँ पर अभिव्यक्त करने की इन्होंने कोशिश की है। देखिए सिंपल सी बात है कि जो एक मजदूर है, न सिर्फ रिक्शे वाले को इन्होंने यहाँ पर रखा है, बल्कि जो भी मजदूर है देखिए वो लगातार निरंतर प्रयास करता रहता है, है ना, और अपने स्वास्थ्य की भी चिंता ना करते हुए आप देखते हैं कि एक मजदूर जो है वो लगातार काम करता रहता है, जिससे उसके हड्डियाँ या यूँ कहें उसका जो मांस है वो एकदम चिकनाई विहीन और कठोरता से परिपूर्ण हो जाता है। ये चीज़ इसमें कहने की कोशिश इन्होंने की है। दे रहे थे गति रबड़ विहीन ठूंठ पैडलों को चला रहे थे, एक नहीं दो नहीं तीन तीन चक्र कर रहे थे मात, त्रिविक्रम वामन के पुराने पैरों को नाप रहे थे धरती का अनहद फासला, घंटों के हिसाब से ढोए जा रहे थे। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए अपनी रोजी रोटी कमाने के लिए जो चला रहा था वो अपना जो रिक्शा चलाता है, है ना, उसके रिक्शा के जो पैडल हैं वो बिना रबड़ वाले हैं। ये चीज़ यहाँ पर कही गई है कि दे रहे थे गति रबड़ विहीन ठूंठ पैडलों को चला रहे थे, एक नहीं दो नहीं तीन तीन चक्र। ठीक है, तो उसके जो रिक्शा है देखिए पैडल भी नहीं बिना रबड़ के हैं, और जिस पर उसके जो फटी बिवाई वाले पैर हैं देखिए वो विष्णु अवतारी जो वामन है देखिए उसकी तरह तीन पहियों का जो रिक्शा है उसको खींच रहे हैं। यहाँ पर लिखा है ना, एक नहीं दो नहीं तीन तीन चक्र, है ना, कर रहे थे मात त्रिविक्रम वामन के पुराने पैरों को। तो यहाँ पर देखिए किससे इन्होंने इनकी आ, कल एक तरीके से इनको तुल, तुलना करने की कोशिश की है कि जो वामन अवतार में जब बाली ने उनसे वर मांगा, बाली से उन्होंने ये मांगा था कि भिक्षा में मुझे सिर्फ तीन पग भूमि चाहिए, और उन तीन पग भूमि में उन्होंने पूरा का पूरे संसार को ही ख़त्म कर लिया था, है ना, और इस ब्रह्मांड को ही उन्होंने नाप लिया था। ठीक है, तो यही चीज़ कहते हैं कि जिस तरीके से वामन अवतार में भगवान विष्णु ने तीन पग में ही सब कुछ कर लिया था, वह उन उन पैरों को भी एक तरीके से जो मजदूर है वो मात देता है और निरंतर अपने काम में लगा रहता है। ठीक है, है ना, दो नहीं तीन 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 चक्र कर रहे थे नापते मात्र त्रिविक्रम मानव वामन के पुराने पैरों को, कि उन पैरों को भी उसने एक तरीके से मात दे दी है जो लगातार क्या कर रहा है, अपना काम कर रहा है, जो मजदूर है, जो किसान है, जो रिक्शे वाला है, जो लगातार चलाता रहता है। ठीक है, नाप रहे थे धरती का अनहद फासला, घंटों के हिसाब से जो ढोए जा रहे थे।
ठीक है, तो यहाँ देखिए जिस प्रकार तीन पग से वामन ने पूरी पृथ्वी नाप ली थी, उसी प्रकार रिक्शे वाले ने भी तीन पहियों वाला जो रिक्शा है उसको खींचने वाले जो फटी बिवाइयों वाले पैर थे, देखिए, है ना, थे, वो अपनी आजीविका कमाने के लिए लगातार धरती का अनध फासला, मतलब जो धरती का हर एक कोना कोना एक तरीके से वो घंटों के हिसाब से ढोए जा रहे थे। ठीक है, कि घंटों के हिसाब से ढोने का मतलब है कि लगातार निरंतर तरीके से वो अपने काम में लगे हुए थे, है ना। तो ये चीज़ इसमें कहने की इन्होंने कोशिश की है कि बिवाई युक्त जो पैर हैं उनको कभी भी कभी भूल नहीं पाएगा, है ना, वो एक तरीके से उनकी आंखों में समा गए थे। देर तक टकराए उस दिन इन आंखों से वे पैर, भूल नहीं पाऊंगा फटी बिवाइयाँ, खुब गई दूधियां निगाहों में, धंस गई कुसुम कोमल मन में। देखिए कितनी सुंदर बात इन्होंने एक बार फिर से कही है कि देर तक टकराए उस दिन इन आंखों से वे पैर, कि कवि देखता है कि मैं लगातार उसके पाँव को देखता रहा और मैं भूल नहीं पाऊंगा उन फटी हुई बिवाइयों को, खुब गई दूधिया निगाहों में, धंस गई कुसुम कोमल मन में, कि मेरे मन में वो जो तस्वीर थी या वो जो फटी बिवाइयों वाले पैर थे वो एक तरीके से मेरे मन मस्तिष्क में बैठ गए हैं और मैं उनके प्रति अपनी गहरी संवेदना प्रकट करता आ, करते हैं यहाँ पर नागार्जुन जी। तो ये भी इनकी एक छोटी सी कविता है, देखिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण कविता है, न सिर्फ यूजीसी नेट की परीक्षा के लिए बल्कि हमें अपने वास्तविक और निजी जीवन में भी बहुत कुछ सिखा जाती हैं कि हमें अपने आसपास के जो भी हमारे किसान, मजदूर या जो भी हम देखते हैं कि जो छोटे व्यक्ति या निम्न वर्ग के जो लोग हैं, है ना, उनके साथ हमें अच्छे से या उनके जो पीड़ा को है अपनी पीड़ा समझना चाहिए, क्योंकि एक किसान न सिर्फ अपने लिए कमाता है बल्कि पूरे के पूरे मानव जाति के लिए और दूसरे जीव जंतुओं के लिए भी कमाता है। तो ये अन्न की महत्ता की बात करते हुए इनकी जो अकाल और उसके बाद की कविता है, खुरदरे पैर मजदूरों और किसानों और जो लगातार काम करते रहते हैं लोग हैं उनको दर्शा दर्शाने वाली कविता है। तो इन कविताएं इन कविताओं की थोड़ी बहुत हमने व्याख्या करने की कोशिश की है। I hope आप लोगों को ये प्रयास अच्छा लगेगा। अगर आपको अच्छा लगता है दोस्तों तो प्लीज़ मेरी वीडियो को अपने दोस्तों के बीच में शेयर करते रहिए। अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो ऐसे ही हम आपके लिए लेक्चर लगातार लाते रहेंगे। यूजीसी नेट की तैयारियां आपकी होती रहेगी। Wish you all the very best. एक बार फिर मिलेंगे आपसे नई ऊर्जा और नई स्फूर्ति के साथ। तब तक के लिए शुक्रिया। जय हिंद।